जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम सुनाने जा रहे हैं शीतला अष्टक का पाठ हिंदी अनुवाद सहित। यह पाठ नित्य प्रति श्रवण करने से या शीतला सप्तमी, शीतला अष्टमी के दिन श्रद्धापूर्वक श्रवण करने से समस्त रोग व महामारी से रक्षा होती है, दीर्घ आयु की प्राप्ति होती है। तो मित्रों, पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक आप अवश्य देखें। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो शीतला अष्टक का stotra इस प्रकार से है। सबसे पहले इसमें विनियोग किया जाता है। आचमनी या हाथ में जल लेकर के इस stotra, इस mantra का सबसे पहले उच्चारण आपको करना चाहिए। ओम अस्य श्री शीतला स्तोत्र मंत्रस्य महादेव ऋषि अनुष्टुप छंदः शीतला देवता लक्ष्मी बीजम भवानी शक्ति सर्व विस्फोटक निवृत्तय। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि इस शीतला stotra के ऋषि महादेव जी है, छंद अनुष्टुप छंद है, देवता shitala mata है, बीज लक्ष्मी जी है तथा शक्ति भवानी देवी है। तो सभी प्रकार के विस्फोटक, चेचक आदि के निवारण हेतु इस stotra का जप में विनियोग किया जाता है। यह बोल करके जल छोड़ देना चाहिए। उसके बाद इस stotra को श्रद्धापूर्वक आसन पर बैठ करके श्रवण करना चाहिए अथवा पढ़ना चाहिए। stotra इस प्रकार से है। ईश्वर उवाच वन्देहं शीतलां देवीं रासभस्थां दिगंबरां मार्जनी कलशोपेतां शूर्पालंकृतमस्तकां। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ, ईश्वर कहते हैं, गर्दभ गधा पर विराजमान दिगंबरा, हाथ में मार्जनी यानी झाड़ू तथा कलश धारण करने वाली, सूप से अलंकृत मस्तक वाली भगवती शीतला की मैं वंदना करता हूँ। वंदेहं शीतलां देवीं सर्वरोग भयापहां यामासाद्य निवर्तेत विस्फोटक भयम महत। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि मैं सभी प्रकार के भय तथा रोगों का नाश करने वाली उन भगवती शीतला देवी की वंदना करता हूँ, जिनकी शरण में जाने से विस्फोटक अर्थात चेचक का बड़े से बड़ा रोग भय दूर हो जाता है। शीतले शीतले चेति यो ब्रूयाद्याह पीड़ितः विस्फोटक भयम घोरम क्षिप्रम तस्य प्रणश्यति। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि चेचक की जलन से पीड़ित जो व्यक्ति शीतले शीतले ऐसा उच्चारण करता है, उसका भयंकर विस्फोटक रोग जनित भय शीघ्र ही नष्ट हो जाता है। यस्त्वामुदक मध्ये तु धृत्वा पूजयते नरः विस्फोटक भयम घोरम गृहे तस्य न जायते। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ, जो मनुष्य आपकी प्रतिमा को हाथ में लेकर जल के मध्य खड़ा होकर के आपकी पूजा करता है, उसके घर में विस्फोटक चेचक रोग का भीषण भय कभी उत्पन्न नहीं होता है, पूरे परिवार की रक्षा होती है।
शीतले ज्वर दग्धस्य पूतिगंधयुतस्य च प्रणष्ट चक्षुषः पुंतस्त्वां माहुर्जीवनौषधम। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि हे शीतले, ज्वर से संतृप्त, मवाद की दुर्गंध से युक्त तथा विनष्ट नेत्र ज्योति वाले मनुष्य के लिए आपको ही जीवन रूपी औषधि कहा गया है। शीतले तनुजान रोगान्नाम हसरी दुस्त्यजान विस्फोटक विदीर्णानाम त्वमेकामृतवर्षिणी। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि हे शीतले, मनुष्य के शरीर में होने वाले तथा अत्यंत कठिनाई से दूर किए जाने वाले रोगों की आप, रोगों को आप हर लेती हो। एकमात्र आप ही विस्फोटक रोग से विदीर्ण मनुष्यों के लिए अमृत की वर्षा करने वाली देवी हो। गलगंड ग्रहारोगा ये चान्ये दारुणानृणाम त्वदनुध्यान मात्रेण शीतले यान्ति संशयम। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि हे शीतले, मनुष्यों के गलगंड, ग्रह आदि तथा अन्य भी प्रकार के जो भीषण रोग होते हैं, वे आपके ध्यान मात्र से नष्ट हो जाते हैं। न मंत्रो नौषधम तस्य पाप रोगस्य विद्यते त्वामेकां शीतले धात्रीं नान्यां पश्यामि देवताम। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि उस उपद्रवकारी पाप रोग की न तो कोई औषधि है, न ही कोई मंत्र है। तो हे शीतले, एकमात्र आप ही जननी को छोड़ करके उस रोग से मुक्ति पाने के लिए मुझे कोई दूसरा देवता दिखाई नहीं देता है। मृणाल तंतु सदृशीं नाभिहरण मध्यस्थितां यस्त्वां संचित्य देवेशी तस्य मृत्युर्न जायते। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ, हे देवी, जो प्राणी मृणाल तंतु के समान कोमल स्वभाव वाली और नाभि तथा हृदय के मध्य विराजमान रहने वाली आप भगवती का श्रद्धापूर्वक ध्यान करता है, उसकी कभी अपघात मृत्यु नहीं होती है। अष्टकम शीतला देव्या यो नरः प्रपठेत् सदा विस्फोटक भयम घोरम गृहे तस्य न जायते। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि जो मनुष्य भगवती शीतला के इस अष्टक का नित्य पाठ करता है, श्रद्धापूर्वक पाठ श्रवण करता है, उसके घर में विस्फोटक का घोर भय नहीं रहता है। श्रोतव्यम पठितव्यम च श्रद्धा भक्ति समन्विते उपसर्ग विनाशाय परम स्वस्थयनम हत। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि मनुष्यों को विघ्न बाधाओं के विनाश के लिए श्रद्धा तथा भक्ति से युक्त होकर के इस परम कल्याणकारी stotra का पाठ करना चाहिए अथवा सुनना चाहिए। शीतले त्वं जगन्माता, शीतले त्वं जगत्पिता, शीतले त्वं जगद्धात्री, शीतलाये नमो नमः। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि हे शीतले, आप ही जगत की माता है, हे शीतले, आप ही जगत की पिता है, हे शीतले, आप जगत का पालन करने वाली देवी है। आप शीतला को मैं बारंबार नमस्कार करता हूँ। रासभो गर्दभश्चैव खरो वैशाख नंदनः शीतला वाहनश्चैव दुर्वाकंद निक्रंदनः एतानि खरनामानि शीतलाग्रे तु यः पठेत तस्य गेहे शिशूनां च शीतलारुद्र न जायते। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ कि जो भी व्यक्ति रासभ, गर्दभ, खर, वैशाख नंदन, शीतला वाहन, दुर्वाकंद, निक्रंदन, भगवती शीतला के वाहन के इन नामों का उनके सामने पाठ करता है, उच्चारण करता है, उसके घर में शीतला जनित रोग कभी उत्पन्न नहीं होता है, समस्त महामारियों से उसकी रक्षा होती है। शीतलाष्टकमेवेदं न देयं यस्य कस्यचित् दातव्यं च सदा तस्मै श्रद्धा भक्तियुताय वे। इसका अर्थ इस प्रकार से हुआ, इस शीतलाष्टक स्तोत्र को जिस किसी अन-, अनाधिकारी यानी पापी व्यक्ति को, दुराचारी व्यक्ति को नहीं देना चाहिए, अपितु भक्ति तथा श्रद्धा से संपन्न व्यक्ति को ही सदा यह स्तोत्र देना चाहिए अथवा उसको ही उच्चारण करना चाहिए। अथ श्री स्कंद पुराणे शीतलाष्टकम संपूर्णम भगवती श्री शीतला देव्यै अर्पणमस्तु। तो मित्रों, इस पाठ को जो भी स्त्री पुरुष श्रद्धा के साथ नित्य प्रति श्रवण करते हैं अथवा इसका पाठ करते हैं शीतला देवी के समक्ष, तो उनके घर में किसी भी प्रकार का रोग, महामारी आदि नहीं आते हैं, सब प्रकार से उनकी रक्षा होती है और दीर्घ आयु की भी प्राप्ति होती है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व अधिक से अधिक शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय माता दी मित्रों, फिर मिलेंगे।